आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। कैसे हैं आप सभी? मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बेहतरीन होंगे और जहाँ भी है वहाँ पर कर रहे होंगे खूब सारे मज़े, है ना? मैं आपको बता दूं कि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास फोर्थ में ईवीएस के चैप्टर 24 की, यानी कक्षा चार में पर्यावरण अध्ययन विषय के अंतर्गत आने वाले अध्याय 24 की। आपको जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस अध्याय का नाम है क्या? दूर देश की बात। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर यह बताया गया है सबसे पहले कि आलू मालू के घर में बहुत चहल पहल है। क्यों है? चिट्टप्पन और उनका परिवार पाँच साल बाद घर जो आए हैं। पाँच साल पहले चिट्टप्पन की नौकरी अबू धाबी में लगी थी, तभी से वे वहीं रह रहे हैं। मालू और उसके अप्पा चिट्टप्पन के परिवार को लेने हवाई अड्डे यानी कि एयरपोर्ट गए थे। हवाई जहाज़ के पहुंचने के बाद सभी यात्रियों का सामान उतरने में काफ़ी समय लग गया। आखिरकार चिट्टप्पन, कुंजम्मा और बच्चे हवाई अड्डे से बाहर आते दिखाई दिए। शांता और शशि कितने बड़े हो गए हैं, अप्पा एकाएक बोल पड़े। सारा सामान टैक्सी में रखा और सब चल दिए मालू के घर की ओर। शांता, तुम इतने लंबे सफ़र के बाद बहुत थक गई होगी। अप्पा बता रहे थे कि अबू धाबी भारत से बहुत दूर है, मालू ने कहा। अरे नहीं, हम तो बिल्कुल नहीं थके। माना अबू धाबी यहाँ से बहुत दूर है, पर हवाई जहाज़ से पहुँचने में हमें दो ही घंटे लगे। हवाई जहाज़ बहुत तेज़ जोड़ता है, शांता बोली। मालू यह सुनकर बहुत हैरान हुई। उसे याद आया जब वह अपने स्कूल में ट्रिप पर चेन्नई गई थी तो उसे ट्रेन में पूरे बारह घंटे लगे थे, लेकिन नक्शे में तो चेन्नई और कोच्चि बहुत पास दिखाई देते थे। अब हवाई अड्डे से घर तक के रास्ते में मालू, शांता और शशि ने बहुत सारी बातें की। मालू को याद आया कि वह जब अपने स्कूल के बच्चों के साथ ट्रिप पर गई थी तो उसे बहुत ही अच्छा लगा था। वह शांता से भी पूरे सफ़र की बातें जानना चाहती थी। आगे है रेत ही रेत। मालू ने पूछा, क्या तुमने हवाई जहाज़ से बहुत ही मज़ेदार चीज़ें देखी? हाँ, ज़्यादातर हवाई जहाज़ से बादल ही बादल दिखाई दिए, क्योंकि हवाई जहाज़ बादलों से बहुत ऊपर उड़ रहा था। इससे पहले कुछ समय तक तो नीचे रेत ही रेत दिखाई दी, पर रेत का रंग बदलता रहा, कभी सफ़ेद, कभी भूरा, कभी पीला, लाल तो कभी काला। कभी कभी उन्हें रेत के पहाड़ भी दिखाई दिए, फिर नीचे ज़मीन दिखाई देना बंद हो गई। शांता बोली, इन्हें रेत के टीले भी कहते हैं। शशि ने आगे कहा, मैंने तो केवल समुद्र के किनारे ही रेत देखी है, मालू बोल पड़ी। तब तो तुम्हें अबू धाबी ज़रूर आना चाहिए, चिटप्पन बोले। उन्होंने बताया कि अबू धाबी और आसपास के देश रेगिस्तानी इलाके में हैं। शहर में थोड़ी ही दूर जाओ तो चारों ओर दूर दूर तक रेत ही रेत दिखाई देती है। न कोई पेड़, न ही हरियाली, केवल रेत। केरल में बने अपने घर के आसपास की हरियाली और ठंडे पानी को मैं बहुत याद करती थी। अब यहाँ आकर बहुत अच्छा लग रहा है, कुंजम्मा बोली। बारिश कैसी होती है? यह बात तो शांता और शशि भूल ही गए हैं। वैसे भी रेगिस्तान में बारिश नहीं होती। वहाँ पानी सचमुच बहुत कीमती है। वहाँ न बारिश है, न ही नदियाँ, न झील है और न ही तालाब। ज़मीन के नीचे भी वहाँ पानी नहीं है, चिटप्पन ने कहा। शशि ने बीच में कहा, लेकिन वहाँ रेतीली ज़मीन के नीचे तेल होता है, इसलिए तो वहाँ पेट्रोल आसानी से मिल जाता है। वहाँ पेट्रोल पानी से सस्ता है, चिटप्पन ने बताया। बातें करते करते सब मालू के घर पहुँच गए। टैक्सी से उतरते ही शशि और शांता आसपास इतने सारे फलों के पेड़ देखकर हैरान रह गए। नारियल, केले, पपीते, सुपारी, कटहल, कितने ही तरह के पेड़। शशि बोली, अबू धाबी में तो सिर्फ खजूर के ही पेड़ दिखाई देते हैं, क्योंकि वही एक ऐसा पेड़ है जो वहाँ उग सकता है। कितने सुंदर तोहफे और फोटो। सबसे मिलने के बाद कुंजम्मा ने अपने बैग और अटैची खोले। वे सभी के लिए तोहफे लाई थी और खजूर भी मीठे मीठे और स्वादिष्ट। शशि ने मालू को अबू धाबी में चलने वाले नोट और सिक्के भी दिखाए। शांता ने बताया कि वहाँ अलग अलग तरह के रुपए होते हैं, जिन्हें दिरहम कहा जाता है। उन पर वहाँ की अरबी भाषा में कुछ लिखा होता है। उन्होंने अपने घर और आसपास की जगहों की तस्वीरें भी दिखाई। चिटप्पन ने मालू को एक ग्लोब निकाल कर दिया। बोले, मालू ढूंढो अबू धाबी कहाँ है और केरल कहाँ। सब बच्चे ग्लोब पर अलग अलग जगह ढूंढकर मज़े लेने लगे। मालू ने चेन्नई और कोच्चि भी ढूंढा। शाम को बरामदे में बैठे सभी ठंडी ठंडी हवा का मज़ा ले रहे थे और अबू धाबी की तस्वीरें देख रहे थे। बहुत ऊंची ऊंची इमारतें और उनमें बड़ी बड़ी शीशे की खिड़कियाँ। उनको देख मालू झट बोली, इन खिड़कियों से कितनी ठंडी हवा आती होगी। चिटप्पन बोले, अबू धाबी में खिड़कियाँ खोलने का तो सवाल ही नहीं उठता। बाहर बाहर बहुत ही गर्मी होती है। ज़्यादातर जगह तो एयर कंडीशनर चलते हैं। गर्मी की वजह से वहाँ के लोग ढीले ढाले सूती कपड़े पहनते हैं और पूरा परिवार और सॉरी पूरा शरीर और सिर भी ढक कर रखते हैं। इससे वे तेज धूप से बच जाते हैं। मालू को वहाँ की तस्वीरें देखने में बहुत मज़ा आ रहा था। उसे कितनी सारी नई नई बातें भी सुनने को मिल रही थी। वह हर तस्वीर से अपने शहर की तुलना भी कर रही थी। उसने सोच लिया कि वह अबू धाबी की एक रिपोर्ट भी अपनी कक्षा के लिए तैयार करेगी। अब है चर्चा करो और लिखो। इसमें सबसे पहले हमें यहाँ पर दिया है कि तुम भी अपने शहर की तुलना अबू धाबी से करते हुए एक छोटी सी रिपोर्ट तैयार करो। उसमें तस्वीरें और चित्र भी बनाकर लगा सकते हो। अपनी रिपोर्ट में इन बातों के बारे में लिखना मत भूलना। जलवायु और मौसम, पेड़ पौधे, लोगों का पहनावा, इमारतें, सड़कों पर वाहन, भाषा और खान पान।
तो ये एक आप समझिए कि गतिविधि का काम है, तो ये आपको स्वयं ही करना होगा, है ना। इसके बाद लिखा है, रेगिस्तानी इलाके में पेड़ पौधे कम क्यों होते हैं? तो मैं आपको बता दूं कि अत्यधिक यानी अत्यधिक शुष्क वायु, शुष्क जलवायु तथा कम पानी होने के कारण पेड़ पौधे वहाँ पर कम होते हैं। इसके बाद लिखा है, क्या तुम्हारी जान पहचान के कोई व्यक्ति किसी और देश में रहते हैं? तो मैं आपको बता दूं कि हाँ, मेरे मामा जी जो हैं वो लंदन में रहते हैं। इसके बाद में लिखा है, वे वहाँ कब से रहते हैं? वे वहाँ पढ़ाई करने गए थे या काम करने? क्या उनके वहाँ जाने का कोई अन्य कारण भी था? तो मैं आपको बता दूं कि वे वहाँ पिछले सात वर्षों से रहते हैं, वे वहाँ पर काम करने गए हैं। इसके बाद है, इन नोटों को देखो, हर नोट के सामने के बक्से में उसका मूल्य लिखो। जैसे ये सबसे पहला जो नोट है ये दस रुपये का है, तो आप इसके सामने दस रुपये लिख सकते हैं। इसके बाद में ये नोट बीस रुपये का है, ये नोट सौ रुपये, ये दो सौ रुपये और ये पाँच सौ रुपये का नोट है। इसके बाद समझिए ये कौन से देश के नोट हैं, तुम कैसे जानोगे? तो मैं आपको बता दूं कि ये भारत के नोट हैं। हम निम्नलिखित चीज़ें देखकर पहचानेंगे: महात्मा गांधी के चित्र के द्वारा, भारतीय रिजर्व बैंक लिखा देखकर तथा राष्ट्रीय चिन्ह को देखकर। फिर आगे है, नोट पर किसकी तस्वीर बनी है? तो मैं आपको बता दूं कि नोट पर महात्मा गांधी जी की तस्वीर है। फिर लिखा है, क्या नोटों पर मूल्य के अलावा और भी नंबर लिखे हैं? तो मैं बता दूं कि हाँ, नोटों पर मूल्य के अलावा नोटों के क्रमांक नंबर लिखे हुए हैं। फिर है, क्या दो नोटों पर एक ही नंबर छपा हो सकता है? तो मैं आपको बता दूं कि नहीं, दो नोटों पर एक ही नंबर छपा नहीं हो सकता। फिर आगे है कि एक दस रुपये के नोट को ध्यान से देखो, इस पर लिखी कितनी भाषाओं को तुम पहचान सकते हो? तो मैं आपको बता दूं कि मैं इस पर लिखी गई तीन भाषाओं की पहचान हम कर सकते हैं। फिर आगे लिखा है, किसी एक नोट पर लिखे बैंक का नाम लिखो। तो बैंक का नाम है भारतीय रिजर्व बैंक। फिर आगे है, सिक्कों का मिलान करो, है ना, इनमें से कितने सिक्के तुम पहचान सकते हो, ऐसा यहाँ पर दिया गया है। तो मैं बता दूं कि मैं इनमें से सारे सिक्के पहचान सकता हूँ। सिक्कों पर मूल्य के अलावा और क्या-क्या लिखा है, है ना, देखो। तो मैं आपको बता दूं कि सिक्कों पर मूल्य के अलावा भारत राष्ट्रीय एकता 2016 तथा सत्यमेव जयते लिखा है। फिर आगे है कि इन नोटों को देखो, क्या ये सभी नोट भारत के हैं? जो नोट भारत के नहीं हैं उन पर लाल गोले बनाओ, पता करो और लिखो कि बचे हुए नोट कहाँ के हैं। चलिए ये काम भी अभी कर देते हैं, बहुत ही सरल है, मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि गोला बनाते हैं, एक मिनट कलर थोड़ा बदल लूँ मैं, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले ये नोट जो है ये भारत का नहीं है, है ना। गोला थोड़ा अच्छे से बनाते हैं, एक मिनट।
ये नोट जो है ये भारत का नहीं है, ये मिस्र का है, ठीक है। इसके बाद में ये वाला नोट जो है ये भी भारत का नहीं है। ये जो नोट है ये यूरोपीय संघ का नोट है। इस नोट की बात करें तो ये नोट जो है ये अरब अमीरात का नो, नोट है। ये नोट जो है ये भी भारत का नहीं है, ये बेलारूस का नोट है। ये नोट अमेरिका का है, मैं आपको बता दूं। ये वाला चीन यानी चाइना का है। और बचा है, अब बचे दो नोट, तो दो में से ये वाला नोट जो है ये भी भारत का नहीं है, ये ओमान का नोट है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, ये चैप्टर ज़रूर पसंद आया होगा, है ना। आप ज़रूर इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि वे लोग भी इस वीडियो को देख पाएँ, समझ पाएँ, है ना। बाकी आपसे मेरी जल्दी मुलाकात होगी नए चैप्टर के साथ नए वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।